हेलो गाइस, आज वीडियो हम रिव्यू करने वाले हैं panderm plus plus cream का। इस वीडियो आपको बताऊंगा इस क्रीम को यूज़ करने से क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं और क्या सच में क्रीम आपके चेहरे से दाग धब्बे और स्किन इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम को ठीक कर पाएगी और क्या इस क्रीम को चेहरा गोरा करने के लिए भी यूज़ में ले सकते हैं। आज इस panderm plus plus cream के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज आप देख सकते हैं मेरे पास आई panderm plus plus cream है। तो सबसे पहले हम इसके प्राइस की बात कर लेते हैं। ये मेरे पास 15 ग्राम का पैक है और उसका एमआरपी प्राइस है एक सौ बारह रुपये, लेकिन ये मुझे मेडिकल स्टोर से अस्सी रुपये की मिली है। बात करें इस क्रीम के मेडिसिन कॉम्पोजिशन की, इस क्रीम में क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट, नियोमाइसिन सल्फेट्स और माइकोनाजोल नाइट्रेट का यूज़ किया जाता है। और अब बात कर लेते हैं कि इस क्रीम को किस प्रॉब्लम के लिए यूज़ में लेनी चाहिए। अगर आपको एक्जिमा, दाद, खाज, खुजली या फंगल इन्फेक्शन या आपकी स्किन पर रेडनेस की प्रॉब्लम है तो इस कंडीशन में आप इस क्रीम को यूज़ में ले सकते हो। मतलब कि ये क्रीम स्किन इन्फेक्शन जैसी प्रॉब्लम के लिए यूज़ में ली जाती है। लेकिन गाइस बहुत से लोग इस क्रीम को as a fairness cream use करते हैं और सोचते हैं कि क्रीम चेहरा गोरा करने वाली क्रीम है। तो मैं आपको बता दूं कि आपको इस क्रीम को इन सभी प्रॉब्लम के लिए यूज़ में लेनी चाहिए जो कि मैंने आपको बताई, जैसे कि एक्जिमा, दाद, खाज, खुजली या फंगल इन्फेक्शन या आपकी स्किन पर रेडनेस की प्रॉब्लम है या आपकी स्किन पे स्वेलिंग आ चुकी है, तो इन सभी प्रॉब्लम के लिए आप इस क्रीम को यूज़ में ले सकते हो। इन सभी प्रॉब्लम पे ये क्रीम काफ़ी अच्छे से वर्क करती है। लेकिन अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और आप इस क्रीम को चेहरा गोरा करने के लिए यूज़ में लेना चाहते हो तो मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं कि आपको इस क्रीम के काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं और आपका चेहरा पहले से भी ज़्यादा काला और ख़राब हो सकता है। इसीलिए आपको इस क्रीम को as a fairness cream बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। और गाइज़ अब बात कर लेते हैं इस क्रीम को यूज़ करने के सही तरीके के बारे में। गाइज़ आपको इस क्रीम को केवल रात में यूज़ करनी चाहिए, दिन में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी चाहिए। आपने रात में सोने से आधे घंटे पहले अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है और अच्छे से क्लीन करने के बाद इस क्रीम को केवल अफेक्टेड एरिया पे ही अप्लाई करनी है। मीन्स आपने इस क्रीम को केवल वहीं पे लगानी है जहाँ पे आपको प्रॉब्लम है और फिर सुबह उठकर आपने अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। और आपने एक बात का और ध्यान रखना है, आपने इस क्रीम को तब तक यूज़ करनी है जब तक आपकी प्रॉब्लम ठीक ना हो जाए। जैसे ही आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए आपने इस क्रीम को लगानी बंद कर देनी है। लेकिन अगर आप इस क्रीम को कंटिन्यू लंबे समय तक यूज़ में लेते हो तो ये क्रीम आपकी स्किन को काफ़ी ज़्यादा पतला कर देती है और आपकी स्किन पे छोटे छोटे हेयर भी उगने लगते हैं। इसीलिए आपको इस क्रीम को ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ में नहीं लेनी चाहिए। और वीडियो के लास्ट में आपको यही सजेशन दूंगा कि आपको इस क्रीम को डॉक्टर की एडवाइस लेने के बाद यूज़ में लेनी चाहिए या जिस भी मेडिकल स्टोर से आप इस क्रीम को लेते हो वहीं से आपने अपनी प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग इस क्रीम के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले लेनी है। इसके बाद ही आपने इस क्रीम को यूज़ करना है। सो गाइज़ यही था इस panderm plus plus cream का कंप्लीट रिव्यू। गाइज़ वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।